जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। दोस्तों आईटीआर income tax return आपने भर दी थी और जहां पर आपका टीडीएस ज़्यादा कट गया था या कोई भी advance tax, self assessment tax ज़्यादा भरा हुआ था, तो आपने क्या किया, आईटीआर के अंदर अपना refund मांग लिया। दोस्तों refund मांगने के लिए आपको क्या होता है, वहाँ पर आपका एक बैंक अकाउंट होता है, वो वैलिडेट करना जरूरी है और वो एलिजिबल फॉर refund भी होना चाहिए और नॉमिनेट फॉर refund भी होना चाहिए। बहुत सारे केस में क्या होता है, हम लोग ये ध्यान नहीं देते हैं और हमारी आईटीआर सीधी ही लगा देते हैं। इसके बाद में income tax department हमारी आईटीआर प्रोसेस कर देता है। प्रोसेस करने के बाद में जो हमारा refund होता है, क्योंकि एसबीआई इनका एक बैंक है income tax वालों का, जो कि refund बैंकर है, तो income tax डिपार्टमेंट का सीपीसी प्रोसेस, आईटीआर प्रोसेस करने के बाद में आपका refund, आपका जो refund बैंकर एसबीआई को बोल देता है कि मिस्टर एक्स के खाते में आप इतना रुपये refund दे दीजिए। लेकिन होता क्या है, वो जब चेक करते हैं, भेजना चाहते हैं, तो वो refund भेज नहीं पाते हैं और आपका refund फेल हो जाता है। फेल हो जाता है तो आपको एक टेक्स्ट मैसेज आएगा और आपको एक ईमेल आएगी कि आपका refund फेल हो चुका है और आपको refund Reissue की रिक्वेस्ट लगानी है। तो दोस्तों अगर आपका भी कोई ऐसा केस था कि आपका refund था, जारी तो हो गया है लेकिन आपके बैंक अकाउंट में नहीं आया है, तो आपको refund Reissue की रिक्वेस्ट लगानी पड़ेगी। ये कैसे लगती है, मात्र दो मिनट के अंदर ही हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इसको लाइक जरूर करें, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लें, क्योंकि इसका कोई पैसा नहीं लगता है और हमारा हौसला बढ़ जाता है। इसके साथ में दोस्तों इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करना है, refund अटका हुआ है, चाहे ये इस असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस का हो या पिछले किसी भी साल का हो, सारे के सारे refund आप इस मेथड के थ्रू, refund Reissue के थ्रू मंगवा सकते हैं। तो देर ना करते हुए सीधे ही वेबसाइट पर लेके जाते हैं और refund Reissue की रिक्वेस्ट आपको लगाना सिखाते हैं।
जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पर। क्या इस तरह का ईमेल आपको भी आया है जिसमें लिखा है your refund has failed, please raise a refund reissue request. ये दोस्तों आपका असेसमेंट ईयर 24-25 है और आपको डेट ऑफ कम्युनिकेशन दे दी है। जिस दिन आपकी आईटीआर प्रोसेस होगी उसी दिन ही आ जाएगा। इसका रीजन यहाँ पे दिया गया है, PAN is not link to the bank account. हालांकि आपका पैन आधार से लिंक है, लेकिन आपका पैन है जो आपके बैंक अकाउंट में, जिस अकाउंट में आपने refund मांगा है वहां पे नहीं दिया गया है। ये आपके अकाउंट के लास्ट के चार डिजिट है और ये आईएफएससी कोड है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको income tax के पोर्टल पर जाकर पहले आपको अपना बैंक अकाउंट वैलिडेट करना पड़ेगा, फिर refund Reissue की रिक्वेस्ट आपको लगानी पड़ेगी। तो ये सारा का सारा प्रोसेस हम आपको practically live step by step बताने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें ताकि आपका refund जल्द से जल्द आपके बैंक अकाउंट में आ जाए। अगर आपने अपनी फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस असेसमेंट ईयर चौबीस पच्चीस की आईटीआर भर दी थी और आईटीआर फाइल्ड सक्सेसफुली हो चुकी है और आईटीआर प्रोसेस भी सक्सेसफुली हो चुकी है, और ये देखिए दोस्तों आठ जून को भरी थी और इक्कीस जून को प्रोसेस हो गई थी और प्रोसेसिंग कंप्लीट हो गई थी, आपका refund इशू हो गया था, लेकिन आपके बैंक अकाउंट में ये refund नहीं आया है, तो क्या प्रॉब्लम हो सकती है? आपको ई फाइल के अंदर जाकर के income tax रिटर्न में जाकर के व्यू फाइल रिटर्न में चले जाना है। जैसे आप यहाँ पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे refund पेमेंट फेल्ड आ जाएगा। इसका क्या कारण हो सकता है कि आपका इशू तो कर दिया गया था income tax डिपार्टमेंट की तरफ से, लेकिन आपका ये refund फेल्ड क्यों हो गया है? तो व्यू डिटेल के ऊपर आपको जाना है। यहाँ पे जाने के बाद में दोस्तों ये देखिए रीजन फॉर फेलियर 155 आ रहा है। तो अगर हम गूगल पे देखते हैं refund फेलियर रीजन, तो one of the most common refund failure error 155 है। ये बोलता है कि आपका इनकरेक्ट बैंक डिटेल है, जैसे कि एम code, bank का अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड या आपका name, gender, date of birth कुछ भी आपकी मिसमैच है तब ये फेलियर होता है दोस्तों। तो इसके लिए आपको क्या करना है, माई प्रोफाइल में जाना है। जाने के बाद में आपको माई बैंक अकाउंट पर चले जाना है। यहाँ पर मैंने ये एक प्रोसेस ऑलरेडी कर दिया है। अगर आपका अकाउंट वैलिडेटेड आ रहा है फिर भी आपको यहाँ तीन स्टेप पे क्लिक करके रीवैलिडेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप रीवैलिडेट पर क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट फिर से वैलिडेट हो जाएगा। यहाँ पे आपको एलिजिबल फॉर refund दिखाना बहुत जरूरी है। अब आपको क्या करना है, सर्विसेज में आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद में refund Reissue, मतलब आपका refund जारी कर दिया है लेकिन आपके बैंक अकाउंट में नहीं आया, तो हमें री इशू करवाना पड़ेगा। refund Reissue पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं आपकी कोई भी रिक्वेस्ट अभी तक आपने नहीं लगाई है, तो क्रिएट refund Reissue request पर आपको क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों, असेसमेंट ईयर 24-25 का income tax रिटर्न थी हमारी, और आपको यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर पे क्लिक करके कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब आपके जितने भी बैंक अकाउंट होंगे वो यहाँ पे दिखा देगा। इस जिस बैंक अकाउंट में आप ये पैसा मंगवाना चाहते हैं उस पर क्लिक करें, प्रोसीड टू वेरिफिकेशन पर आपको चले जाना है। जिस तरह से एक आईटीआर को आप वेरीफाई करते हैं उसी तरह से इसको भी आपको वेरीफाई करना है। आधार ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। ये करने के बाद में नीचे कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। I agree पर क्लिक करके जनरेट आधार ओटीपी आपको कर देना है। आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर दिया गया है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डाल देना है। ये ओटीपी हमने यहाँ पे डाल दिया है, वैलिडेट के ऊपर क्लिक कर दिया है। तो आपको पता होगा आपका वैलिडेशन जैसे ही हो जाएगा तो आपकी ये रिक्वेस्ट लग जाएगी। ये देखिए सबमिटेड सक्सेसफुली हो चुकी है, ट्रांजैक्शन आईडी आपकी आ चुकी है। अब व्यू refund Reissue request पर जाएंगे तो ये रिक्वेस्ट सबमिट हो चुकी है। तो दोस्तों अगर आप ऐसा कर देते हैं, बैंक अकाउंट वैलिडेट करने के बाद refund Reissue की रिक्वेस्ट लगा देते हैं, तो विद इन ए वीक हो सकता है एक दो दिन में ही आपका refund आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। फिर भी कोई डाउट क्वेरी क्वेश्चन हो तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को उन सभी लोगों में शेयर करें जिनका income tax का refund अटक गया है, रुक गया है। Refund से रिलेटेड काफी सारी वीडियो हमने ऑलरेडी इस वीडियो पे बना रखी है, वो भी आप देख सकते हैं। Thank you so much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।